computer सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को SUBSCRIBE करें। आज के इस वीडियो में हम आपको networking का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक बताने वाले हैं, जिसका नेम क्या है, internet. आज के टाइम पे हर वो एक इंसान internet यूज़ करता है, जैसे स्टूडेंट, किसी भी फील्ड का स्टूडेंट हो या फिर नॉर्मल इंसान भी internet यूज़ करते हैं। तो जब आप internet यूज़ करते हैं तो आपको internet क्या होता है हल्का सा नॉलेज तो होना ही चाहिए, what is internet के बारे में। तो इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ internet और कॉन्सेप्ट के साथ समझाने भी वाला हूँ, ठीक है। Internet is a network of networks that is use to interlinked many different types of computers all over the world. Internet जो है नेटवर्कों का नेटवर्क है, ठीक है। समझ लो कितना बड़ा चीज़ है ये, सबसे बड़ा दुनिया का नेटवर्क समझ लो internet ही है, क्योंकि ये नेटवर्कों का नेटवर्क है। internet का यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, दुनिया भर के computer को, ऑल ओवर द वर्ल्ड, पूरे दुनिया के अलग-अलग तरह के computer को आपस में इंटरलिंक्ड कर सकते हैं, यानी जोड़ सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं। और internet ही एक ऐसा नेटवर्क है जिसके थ्रू हम पूरी दुनिया को अपने एक फ़ोन में देख सकते हैं, वो internet ही है। तो चलो एक फिगर बनाते हैं यहाँ पे ताकि आपको अच्छे से समझा सकें हम। ये क्या है, ये चार सिस्टम है। अगर हम इन चारों को आपस में कनेक्ट कर दें, कर दिया मैंने कनेक्ट, ठीक है, तो ये क्या बोलेंगे आप इसको, आप इसको बोलेंगे कि ये छोटा सा एक नेटवर्क है, लोकल एरिया नेटवर्क। मान लो ये चारों सिस्टम एक ही बिल्डिंग में रखे हुए हैं, एक ही जगह पे हैं, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि ये चारों एक ही जगह पे हों, हो सकता है कि इंडिया में रहे, एक अमेरिका में भी रहे, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन मैं आपको क्या एग्जांपल दे रहा हूँ कि मान लो ये चारों एक ही जगह पे है, तो एक लोकल एरिया नेटवर्क यहाँ पे क्रिएट हो गया, तो इसको आप क्या बोल सकते हैं, नेटवर्क। ये एक नेटवर्क है, ठीक है। अब internet में मैंने क्या बोला, नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स होता है internet, हमारे डेफिनेशन में यहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए इस बात को हम कैसे आपको समझाएंगे, यहाँ पे एक और फिगर बनाते हैं। फिगर क्या होगा, सिंपल से यहाँ पे LAN one, LAN two, LAN three, इसी तरह से अगर हम N number of LAN network को आपस में कनेक्ट कर दें, अगर हम दुनिया के सभी छोटे-छोटे नेटवर्क को आपस में कनेक्ट कर देते हैं तो वो पूरी दुनिया का एक बड़ा नेटवर्क बन जाता है, जिसको बोलते हैं वाइड एरिया नेटवर्क वैन। और यही क्या कहलाता है, यही कहलाता है internet.
internet मतलब किंग ऑफ नेटवर्क्स, नेटवर्क का राजा, सबसे बड़ा दुनिया का नेटवर्क। तो देखो सबसे पहले हमने इस फिगर में क्या बोला था, अगर हम चार सिस्टम को कनेक्ट करते हैं तो वो एक नेटवर्क बन जाता है, ठीक है। और अगर इसी एक नेटवर्क को हम किसी दूसरे नेटवर्क, तीसरे नेटवर्क, चौथे नेटवर्क, इसी तरह पूरी दुनिया के नेटवर्क को आपस में जोड़ के एक बड़ा नेटवर्क बना देते हैं, तो ये सारा काम किसके थ्रू पॉसिबल हो हो पाया है, internet के थ्रू ही पॉसिबल हो पाया है। और इसी को बोलते हैं internet. internet में आप क्या कर सकते हैं, पूरी दुनिया के computer को आपस में जोड़ सकते हैं और पूरी दुनिया से कम्युनिकेशन बैठा सकते हैं। जैसे एक रियल लाइफ एग्जांपल, हम दो computer को भी अगर आपस में कनेक्ट करते हैं ना टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल की मदद से, किसी भी पर्पज़ से, डेटा शेयरिंग के पर्पज़ से या फिर कम्युनिकेशन के पर्पज़ से, तो वो भी internet ही कहलाएगा, ठीक है। internet का ही वो एग्जाम्पल होगा। जैसे ये मान लो कि मैं हूँ और ये आप हो, मुझे नहीं पता आप कहाँ हो, लेकिन मुझे आपसे कनेक्ट होना है, तो आप क्या करोगे, मुझसे सबसे पहले कांटेक्ट करोगे, उसके बाद मैं आपसे internet के थ्रू ही कनेक्ट हो पाऊँगा। आप हमारे इस वीडियो को अगर देख रहे हैं तो internet के माध्यम से ही देख पा रहे हैं, नहीं तो नहीं देख पाएंगे, क्योंकि ये वीडियो हमारा internet पे ही अवेलेबल है। जब आप internet ऑन करेंगे, हमारे वीडियो को सर्च करेंगे, तभी आप वीडियो तक पहुंच पाएंगे और इस वीडियो को देख पाएंगे। तो सिंपल internet मतलब किंग ऑफ नेटवर्क, दुनिया का सबसे बड़ा नेटवर्क होता है internet. internet की शुरुआत डिफेंस किया था, ठीक है, अमेरिका का डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस ने किया था 1969 में। सबसे पहला नेटवर्क का नाम उन्होंने क्या दिया था, अर्पानेट। बाद में इसी का नाम आज हो गया है internet, ठीक है। तो ये अमेरिका का डिफेंस अपने कुछ पर्सनल काम को लेकर, कुछ डेटा शेयरिंग पर्पस से इस नेटवर्क का आविष्कार किया था। बाद में इसमें इतना सिस्टम को ऐड किया गया, स्टार्टिंग में चार सिस्टम में डेटा शेयर किया गया, फिर दस हज़ार बीस हज़ार करके आज पूरी दुनिया के कंप्यूटर्स को हम internet के थ्रू जोड़ सकते हैं, जुड़ भी गए हैं, ठीक है। इसीलिए तो हमारे एक छोटे से स्मार्टफोन में पूरी दुनिया है, आप चाहें तो अपने स्मार्टफोन से पूरी दुनिया को देख सकते हैं। तो ये internet का ही कमाल है। एक और एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ। मान लो ये एक computer सिस्टम है जो कि इंडिया में है, ठीक है, और यहाँ पे एक और computer सिस्टम है जो कि कहाँ है, यूएस में है। अगर हमें इन दोनों को कनेक्ट करना है तो हम टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल की मदद से ही इन्हें कनेक्ट कर सकते हैं। टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल से जब ये कनेक्ट हो जाएगा तो फिर क्या हो सकता है, हम इनमें कम्युनिकेशन कर सकते हैं। और अभी ये internet के थ्रू हम इनसे कनेक्ट हुए हैं क्योंकि ये एक जगह से दूसरे जगह बहुत दूर में थे, सामने सामने नहीं रखा हुआ था। ये इंडिया में है, ये यूएस में है, तो बिना internet के ये कनेक्ट नहीं हो सकते। और internet में हर एक डिवाइस का पहचान होता है, उसका आईपी एड्रेस, इसका भी आईपी एड्रेस पहचान है, इसका भी आईपी एड्रेस पहचान है। तो टीसीपी आईपी में आईपी भी होता है, टीसीपी कनेक्शन इस्टेब्लिश करता है, आईपी क्या करता है, उसका एड्रेस सेंड कर देता है सेंडर के पास, जिससे क्या होता है, कनेक्शन इस्टेब्लिश हो जाता है। तो ये सिंपल सा एग्जाम्पल था। आपके टीचर भी अगर आपको पढ़ाते होंगे जूम मीटिंग में, कहीं भी गूगल मीट में सबसे पहले आपको वो लिंक देते होंगे और आपका भी internet, उनका भी internet अगर ऑन रहेगा तभी आप कनेक्ट हो पाएंगे और अपने क्लास को अटेंड कर पाएंगे। अगर internet आप ऑन नहीं करेंगे तो आप कनेक्ट नहीं हो पाएंगे अपने टीचर के नेटवर्क से और आप बात नहीं कर पाएंगे, क्लास नहीं कर पाएंगे। तो ये फ़ायदा होता है internet का, जिसके थ्रू आप पूरी दुनिया से जुड़ सकते हैं एक छोटे से मोबाइल या computer के थ्रू।